Hello everyone, it's me Shilpi and I welcome you all to my channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ clouds. Clouds का क्लासिफिकेशन पढ़ना बहुत ज़रूरी है monsoon को पढ़ने से पहले। सो, clouds क्या होते हैं? Clouds are formed due to condensation of water vapour around hygroscopic nuclei caused by cooling due to lifting of air mass. ठीक है, जिसे क्या कहते हैं? एडियाबेटिक कूलिंग। और clouds जनरली क्या होते हैं? ये टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स और आइस पार्टिकल्स का मिक्सचर होते हैं। सो clouds प्रेजेंट होते हैं ग्राउंड सरफेस से ऊपर। आइए अब हम क्लासिफिकेशन को पढ़ते हैं। सो, क्लासिफिकेशन में सबसे पहले हाई clouds आते हैं जो कि सबसे ऊपर प्रेजेंट होते हैं। उनकी हाइट सिक्स किलोमीटर से लेकर ट्वेंटी किलोमीटर्स तक जा सकती है। और इसके भी थ्री टाइप्स है, सिरस clouds, सिरोक्यूमुलस clouds और सिरोस्ट्रेटस clouds. ठीक है, इनको भी हम डिटेल में वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सो ये तीन इंपॉर्टेंट कैटेगरी हो गई। जहाँ भी सिरस और सिरो नाम आ जाए तो हमें ध्यान रखना है कि ये हाई clouds के बारे में बात हो रही है। नेक्स्ट कैटेगरी है मीडियम clouds, जिसकी हाइट होती है 2.5 किलोमीटर से लेके 6 किलोमीटर तक। ये भी थ्री में डिवाइडेड है, alto stratus clouds, alto cumulus clouds और निम्बो स्ट्रेटस clouds. इनको भी हम वन बाय वन देखेंगे। जहां पर भी एल्टो स्ट्रेटस और एल्टो क्यूमुलस नाम आ जाए, ध्यान में हमें रखना है कि ये मीडियम clouds की बात हो रही है। और साथ में थर्ड जो इसमें कैटेगरी है वो निम्बो स्ट्रेटस clouds. जहां भी स्ट्रेटस वर्ड्स आ जाए मतलब कि वो चीज़ लेयर में प्रेजेंट है, भले वो क्लाउड हो या कोई और पार्टिकल हो, स्ट्रेटस का मतलब है वो लेयर में प्रेजेंट है। थर्ड जो हमारी कैटेगरी है वो कैटेगरी है लो clouds की, जिनकी हाइट ग्राउंड सरफेस से लेकर के 2.5 किलोमीटर्स तक होती है। ये फोर में डिवाइडेड है, stratocumulus clouds, stratus clouds, cumulus clouds और फोर्थ है क्यूमुलोनिम्बस clouds. ठीक है, ये हर एक की हमें जो भी कैटेगरी है वो याद रखनी है। अब हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हाई clouds से। सो फर्स्ट हम पढ़ते हैं सिरस clouds, जिसकी हाइट सिक्स से ट्वेंटी किलोमीटर तक होती है। ये डिटैच clouds होते हैं, थिन और फाइब्रस और सिल्की अपीयरेंसेस की होती है। इसमें छोटे-छोटे आइस क्रिस्टल्स प्रेजेंट होते हैं। ये जनरली वाइट कलर के होते हैं, बट सनसेट और सनराइज के टाइम पे ब्रिलियंट कलर शो करते हैं। ये ड्राई वेदर का इंडिकेशन है। ठीक है, नेक्स्ट जो होते हैं वो सिरोक्यूमुलस clouds होते हैं। ये भी हाई clouds होते हैं, जनरली वाइट कलर के होते हैं। इसकी सिरीफॉर्म लेयर होती है और जैसे सैंड में रिपल्स होते हैं ना, उसी तरह ये दिखते हैं। ठीक है, ये डिस्टिंक्ट ग्रुप्स में प्रेजेंट होते हैं या वेव के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। सो ये हमने पढ़ लिए सिरोक्यूमुलस clouds. थर्ड हम पढ़ेंगे वो है cirrostratus clouds. Cirrostratus clouds, stratus क्या बताया था मैंने, ये प्रेजेंट हैं शीट्स के रूप में, लेयर्स के रूप में। इसमें भी टाइनी वाइट क्रिस्टल प्रेजेंट होते हैं जो कि सन और मून की लाइट को रिफ्रैक्ट करते हैं और उसके अराउंड एक हेलो बना लेते हैं। ठीक है, सो ये हो गए हाई clouds की कैटेगरी। नेक्स्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं मीडियम clouds की, वो है एल्टोस्ट्रेटस clouds. जो ये, ये जो clouds होते हैं वो ग्रे ब्लू कलर के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। इनकी अपीयरेंस फाइब्रस या यूनिफॉर्म हमें दिखती है और ये इतने थिक होते हैं कि इसमें सन और मून की हमें लाइट नहीं दिखती है, ये सिर्फ एक ब्राइट स्पॉट की तरह चमकते हुए दिखते हैं इन clouds के पीछे से। ठीक है, ये हेलो नहीं बनाते हैं, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है एल्टोक्यूमुलस clouds. ये भी मीडियम clouds हैं, ये ग्लोबुलर फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। इसे शीप clouds या वूल पैक clouds भी कहते हैं। ये वाइट या ग्रे कलर में दिखते हैं हमें और ये ग्रुप्स और वेव्स में प्रेजेंट होते हैं, लाइंस का पैटर्न शो करते हैं। कुल मिला के कोई भी ज्योमेट्रिकल जो पैटर्न होता है वो ये clouds शो करते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्टली अरेंज्ड ये होते हैं। नेक्स्ट है निम्बो स्ट्रेटस clouds. निम्बस का क्या मतलब होता है? रेन स्ट्रॉम, मतलब ये थंडर, लाइटनिंग, जो भी रेन से रिलेटेड एक्टिविटी है उससे ये, अ, रिलेटेड है निम्बो स्ट्रेटस clouds. ठीक है, जो ये निम्बो स्ट्रेटस clouds हैं ये भी मिडल clouds की कैटेगरी है। ये सेवरल हंड्रेड मीटर्स तक थिकली कॉम्पैक्टली अरेंज्ड रहते हैं। अब जो हम कैटेगरीज पढ़ेंगे वो है लो clouds की, जिनकी हाइट ग्राउंड से लेकर के 2.5 किलोमीटर्स तक ही रहती है। ये, ये इसमें फर्स्ट है स्ट्रेटोक्यूमुलस clouds. ये पैचेस में मिलते हैं, लाइंस, वेव्स और ग्रुप्स में मिलते हैं। इसमें से जो आसमान है वो क्लियरली नहीं दिखता, ये कॉम्पैक्टली अरेंज रहते हैं। ये ढाई हज़ार से लेकर तीन हज़ार मीटर्स तक की हाइट पर मिलते हैं और ये फेयर वेदर या क्लीन वेदर को दर्शाते हैं। नेक्स्ट है इसमें स्ट्रेटस clouds. स्ट्रेटस क्या बताया था मैंने, ये डेंस होते हैं, लेयर में अरेंज्ड होते हैं, ये फॉग की तरह दिखते हैं हमें, ग्रे कलर के रहते हैं, लेकिन ये ग्राउंड सरफेस से बहुत ही नज़दीक होते हैं। ठीक है, इसमें बहुत सेवरल लेयर मिलती है क्योंकि ये स्ट्रेटस clouds है और जब ये रेन्स और स्नो से एसोसिएटेड हो जाते हैं तो इसे निम्बो स्ट्रेटस clouds कहा जाता है। अब नेक्स्ट है इसमें कैटेगरी क्यूमुलस clouds की। क्यूमुलस clouds डोम शेप्ड के होते हैं, इसके बेस बिल्कुल फ्लैट होते हैं। आपने बरसात बहुत हैवी रेन के बाद में जब क्लियर स्काई देखा होगा तब ऐसे बादलों को आता हुआ ज़रूर देखा होगा। कई बार ये बादल क्लियर स्काई से जुड़े रहते हैं और कई बार इन बादलों के बाद में बहुत हैवी रेनफॉल होती है थंडर स्टॉर्म के साथ में। ठीक है, ये थंडर clouds भी होते हैं। नेक्स्ट और लास्ट कैटेगरी है क्यूमुलोनिम्बस clouds. ये थंडरस्टॉर्म क्लाउड ही होते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा वर्टिकल डेवलपमेंट होता है। जब भी बारिश आने वाली होती है तब छत पे जाकर सबने इस तरह के बादलों को ज़रूर देखा होगा। मैं तो हमेशा ही ऐसा करती हूँ, सारे clouds को नोटिस करती हूँ। सो, ये बहुत हैवी रेनफॉल कॉज करते हैं, स्नो कॉज करते हैं, हेल स्टॉर्म भी ये करते हैं, थंडर, गस्टी विंड्स और लाइटनिंग से एसोसिएटेड रहते हैं। सो ये हमने पढ़े clouds के क्लासिफिकेशन और ये monsoon के मैकेनिज्म को पढ़ने से पहले इसे पढ़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि कौन से clouds हाई clouds हैं, कौन मिडिल clouds हैं, कौन लो clouds हैं। कई बार प्रैक्टिकली भी आप देखेंगे तो आपको याद आ जाएगा कि हाँ ये ये वाले clouds हैं। सर्दियों में हमें कौन से दिखेंगे? सिरस clouds. तो this was all about today's lesson. Thank you for listening.